Hello everyone, welcome to Testbook Super Coaching IAS. Friends, आज हम डिस्कस करने वाले हैं types of clouds के बारे में। हम यहाँ बात करेंगे कि अलग-अलग टाइप के क्लाउड अब जब आप देखने को मिलते हैं कि if you will look at what you will found basically आपको ये देखने को मिलेगा कि मोस्ट ऑफ द टाइम जो है आपका, give me a second please, आपको ये देखने को मिलेगा कि आप डिफरेंट टाइप के Clouds को जब देखेंगे तो कभी लगेगा कि यार रेनफॉल होने वाला है, कभी लगेगा नहीं होने वाला है, कभी लगेगा कि इतने डेंस क्लाउड हैं कि रेनफॉल होना तो नेचुरल है, और कभी लगेगा कि क्लाउड जो है वो डेंस नहीं है बट स्टिल रेनफॉल हो जाता है। तो आज हम इन्हीं types of clouds के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। हम जानेंगे कि एक्चुअली क्या रीजन होते हैं, क्या कारण होते हैं जिसकी वजह से अलग-अलग टाइप के Clouds जो हैं वो आपके फॉर्म होते हैं, राइट। तो चलिए हम मेजरली जो है हमारे Clouds को चार टाइप में डिवाइड करते हैं और फिर इसके बाद में इसकी सब टाइप्स आती हैं, ठीक है। तो चार टाइप कौन सी है? सीरस क्लाउड है, Cumulus क्लाउड है, स्ट्रेटस क्लाउड है और आपका निंबस क्लाउड है, ठीक है। तो ये आपके मेजर चार टाइप के क्लाउड जो है आपको देखने को मिलते हैं और फिर इनकी ही सब टाइप्स आती हैं। तो एक एक करके देखते हैं, समझते हैं कि कौन से कौन से टाइप के Clouds यहाँ पे नजर आएँगे आपको। लेट्स से पहले मैं आपको डायग्राम दिखाता हूँ सीरस क्लाउड के बारे में। देखिए, आपने देखा होगा गर्मी के टाइम पे, शाम के टाइम पे आपको आसमान में काफी हाइट पे, वेरी हाई हाइट, ठीक है, काफी ज्यादा हाइट के ऊपर इस टाइप के फिदरी Clouds जो है वो नजर आते हैं। इनको हम बोलते हैं सीरस क्लाउड। अब एक चीज तो आपको पता ही है कि जैसे हम हाइट पे जाते हैं वैसे ही टेम्परेचर क्या होता है, डिक्रीज, ठीक है। जैसे जैसे हम हाइट पे जाते हैं वैसे वैसे टेम्परेचर होता है डिक्रीज। तो यहाँ पे अगर मैं इतनी हाइट पे चला जाऊँगा, कितनी हाइट पे, लगभग 8000 टू 12000 मीटर हाइट के ऊपर अगर मैं चला जाता हूँ तो मुझे ये क्लाउड देखने को मिलते हैं। और इतनी हाइट पे कूलिंग इतनी हो चुकी होगी कि I will say ये आइस क्रिस्टल्स के फॉर्म में होंगे, ठीक है। ये क्लाउड क्या होंगे आपके, ये आपके आइस क्रिस्टल्स की फॉर्म में क्लाउड जो है वो देखने को मिल जाएँगे, ठीक है। You will found these clouds in the form of ice crystals. आप आइस क्रिस्टल्स की फॉर्म में इन Clouds को देख सकते हो, ठीक है। और काफी स्प्रेडेड होते हैं, जैसे पंख होते हैं एक पक्षी के, वैसे ही फेदरी appearance जो है इनका देखने को मिल जाता है। अब दूसरे क्लाउड कौन से हैं, आपने कई बार ऐसे वुलन टाइप के पैचेस भी देखे होंगे, इनको बोलते हैं Cumulus क्लाउड। मतलब किसी चीज का इकट्ठा हो जाना, जैसे कॉटन बॉल होता है ना, वैसा ही कॉटन बॉल की तरह ये Clouds भी नजर आते हैं। लेकिन इनकी जो हाइट है वो सीरस क्लाउड के कंपैरिजन में कम होती है। जैसे सीरस क्लाउड की हाइट थी 8 टू 12,000 मीटर, यहाँ पे हाइट होगी 4 टू 7,000 मीटर ओनली, ठीक है। ये होंगे आपके कॉटन वूल की तरह दिखेंगे। दूसरा इसमें क्या होगा, अलग-अलग पैचेस की फॉर्म में ये क्लाउड नजर आते हैं, ठीक है।
ये क्लाउड जो होंगे इनका बेस आप यहाँ देख सकते हो, इनका बेस जो है वो फ्लैट नजर आता है। ये रेनफॉल बहुत कम करते हैं। और दूसरा ये क्लाउड जो है आपके वो स्कैटर्ड भी नजर आते हैं, मतलब अलग-अलग, यहाँ पे अलग, यहाँ पे अलग, इस फॉर्म में आपके क्लाउड नजर आएँगे, यहाँ पे स्कैटर्ड फॉर्म में क्लाउड नजर आते हैं। एक होते हैं स्ट्रेटस क्लाउड। स्ट्रेटस का मतलब होता है लेयर, ठीक है, स्ट्रेटस वर्ड का मतलब होता है लेयर। तो ऐसे क्लाउड्स जो कि आपकी लेयर के फॉर्म में होंगे, ठीक है ना, ऐसे क्लाउड्स जो कि क्या होंगे आपके लेयर के फॉर्म में होंगे, वो कहलाएँगे स्ट्रेटस क्लाउड। यहां देखिए अलग-अलग लेयर जो है इन क्लाउड्स की वो नजर आती है। ये जो क्लाउड है ये सनलाइट को काफी हद तक ब्लॉक करते हैं, ठीक है ना, और आपका कूलिंग इंपैक्ट देते हैं, ठीक है, कूलिंग इंपैक्ट देंगे। तो ये क्या होंगे आपका, इनका नाम का मतलब होगा लेयर्ड क्लाउड। काफी लार्ज पोर्शन में होंगे, लेयर बाय लेयर बनी होगी, काफी डेंस होंगे, सनलाइट को ऑलमोस्ट ये क्या कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं। यहां पे क्या देखने को मिलता है, ये जो क्लाउड है मोस्ट ऑफ द टाइम तब बनते हैं जब काफी ज्यादा हैवी या फिर मैं बोलूं हाई हीटिंग हुई हो ना सरफेस की। अगर हाई हीटिंग हुई है किसी सरफेस की तो उस केस में आपके ये क्लाउड्स जो है वो देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। अब तीसरे क्लाउड तो ये स्ट्रेटस हो गए, चौथे क्लाउड जो होते हैं वो होते हैं निम्बस क्लाउड। निम्बस जो क्लाउड होते हैं आपके, ये ब्लैक और डार्क ग्रे कलर होता है, ये डस्ट लेडन विंड के साथ में बनते हैं, ठीक है, डस्ट लेडन विंड्स जो होती हैं उनके साथ में इस टाइप के क्लाउड्स बनते हैं, काफी डार्क इन नेचर होते हैं, सनलाइट को बिल्कुल ब्लॉक कर देते हैं। तो इस केस में आपकी विजिबिलिटी भी ऑलमोस्ट खत्म हो जाती है। तो ये क्लाउड या तो डार्क ब्लैक होंगे या डार्क ग्रे कलर के होंगे, ठीक है। मिडल ऑफ द अर्थ, बहुत ही सरफेस के नजदीक, हमें ऐसा भी लगता है दूर से अगर इस क्लाउड को देखते हैं ना तो ऐसा लगेगा कि शायद ये सरफेस के ऊपर कहीं पे टिक रहे होंगे, ठीक है, कहीं सरफेस के ऊपर कहीं जाके वो टच कर रहे होंगे, ऐसा हमें appearance आता है, ठीक है, सरफेस के बहुत क्लोज होते हैं, very close to the surface. काफी ओपेक इन नेचर होते हैं, डेंस होते हैं, सनलाइट को ऑलमोस्ट ब्लॉक कर देते हैं। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है, इनकी कोई खास शेप नहीं होती, दे आर शेपलेस क्लाउड। जैसे यहां देखा था ना, इस केस में क्या था, फ्लैट बेस था और आपके कॉटन बॉल जैसे होता है वैसे दिख रहे थे, यहाँ पे फिदरी appearance थी, लेकिन इस केस में आपके कोई भी appearance या कोई शेप जो है वो इन क्लाउड्स की नजर नहीं आती है। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है, इंपॉर्टेंट ये है कि इन क्लाउड्स के लिए कुछ कॉम्बिनेशंस भी बनते हैं। क्या कॉम्बिनेशन बनते हैं मैं आपको दिखाता हूं। देखिए हम तीन वर्ड यूज करते हैं, जैसे सीरो वर्ड यूज किया हमने, सीरो का मतलब होगा जहां भी जिस भी क्लाउड के सामने मैंने सीरो वर्ड यूज किया है, मतलब वो क्लाउड क्या होगा, काफी हाइट पे होगा, ठीक है ना, वो क्लाउड क्या होगा, काफी हाइट पे होगा। जहां पे मैंने सीरो वर्ड यूज किया है उसका मतलब है कि वो क्लाउड काफी हाइट पे होगा, ठीक है। जहां मैंने वर्ड यूज किया ऑल्टो, मतलब इसकी हाइट क्या है, लेस है।
जहाँ मैंने यूज़ किया है निम्बो वर्ड, ठीक है, निम्बो, तो वहाँ मतलब अक्यूमुलेशन काफ़ी डेंस है क्लाउड का, अक्यूमुलेशन is dense, ठीक है, यहाँ पे अक्यूमुलेशन जो है वो काफ़ी डेंस है क्लाउड का, ये चीज़ें नज़र आती हैं। इसलिए अब जो सीरो क्लाउड है, मतलब जो बहुत हाइट पे है, तो यहाँ पे क्या होगा, सीरो स्ट्रेटस हो सकता है, मतलब क्या होगा, 8000 मीटर से ज़्यादा हाइट है और स्ट्रेटस है तो मतलब लेयर की फॉर्म में होंगे। सीरस क्लाउड है तो फिदरी अपीयरेंस होगा, और सीरो क्यूमुलस है तो मतलब क्या होगा, पैचेस होंगे लेकिन हाइट पे होंगे, पैचेस होंगे छोटे छोटे कॉटन बॉल जैसे पैचेस होंगे, लेकिन वो क्या होंगे, काफ़ी हाइट पे होंगे। अब थोड़ा सा अगर हाइट को कम कर देते हैं तो वही ऑल्टो क्यूमुलस, जैसे ऑल्टो सीरस सीरो क्यूमुलस था वैसे ऑल्टो क्यूमुलस होगा कि हाइट हो गई कम, जो कि 4000 टू 8000 के बीच में आ जाती है आपकी हाइट, लेकिन यहाँ होते हैं ये कॉटन पैचेस की फॉर्म में ही। अगर मैं ऑल्टो स्ट्रेटस यूज़ करूँ तो ये सीरो स्ट्रेटस जैसा ही हो गया, हाइट हो गई कम लेकिन ये लेयर की फॉर्म में होंगे। निम्बो स्ट्रेटस अगर होगा तो लेयर तो है लेकिन इनका वर्टिकल एक्सटेंशन काफ़ी ज़्यादा है। देखो यहाँ से ही स्टार्ट हो गए थे और काफ़ी हाइट तक ये क्लाउड चले जाते हैं। स्ट्रेटस का मतलब जैसा मैंने बताया कि लेयर बनी होंगी। स्ट्रेटोक्यूमुलस अगर क्लाउड है तो लेयर भी होंगे और अक्यूमुलेशन होगी एक ही जगह पे। क्यूमुलस मतलब पैचेस की फॉर्म में। अब देखो एक क्लाउड बनता है जिसको हम बोलते हैं क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड। आपने एक वर्ड सुना है क्लाउड ब्रस्ट। क्लाउड ब्रस्ट का मतलब होता है heavy rainfall in small duration of time, ठीक है, small duration, heavy rainfall in small duration जो होता है आपका, वो होता है आपका क्यूमुलोनिम्बस Clouds की वजह से। होता ये है कि जैसे कोई माउंटेन रेंजेस अगर इस टाइप से हैं तो विंड आती है मॉइस्चर लेके और यहाँ ट्रैप हो जाती है और आपका क्लाउड बनता जाता है। काफी लो हाइट से क्लाउड बनता है और काफी हायर हाइट तक ये चला जाता है। अब आप समझ सकते हो कि अगर इतनी हाइट तक ये क्लाउड जाएगा तो इसके लेयर के बीच में काफी ज्यादा फ्रिक्शन होगा, भाई एक लेयर, दूसरी लेयर, तीसरी लेयर, ठीक है ना, तो क्या होगा, काफी स्ट्रॉन्ग फ्रिक्शन देखने को मिलता है। अब जब स्ट्रॉन्ग फ्रिक्शन होगा तो इलेक्ट्रिकली ये चार्ज भी होंगे, तो फिर क्या होगा, आपकी थंडर वो भी देखने को मिलेगी, लाइटनिंग है वो भी देखने को मिलेगी, ठीक है ना, और आपका काफी स्मॉल टाइम के अंदर काफी हैवी रेनफॉल जो है इस सिचुएशन में नजर आता है। तो actually depending on the location, depending on the height, cloud के अपने कुछ अलग कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं और उसी के हिसाब से वो रेनफॉल करते हैं। अगर सीरस क्लाउड है तो रेनफॉल नहीं होगा क्योंकि वो आइस क्रिस्टल्स हैं, वो अपने आप को सिचुएट करते हैं। ऑल्टो क्लाउड है तो ऑल्टो क्यूमुलस है तो रेनफॉल की कुछ प्रोबेबिलिटी है। और अगर निम्बोस्ट्रेटस क्लाउड है तो पॉसिबिलिटी है कि 100% रेनफॉल होगा ही होगा। और अगर आपका क्लाउड हो गया क्यूमुलोनिम्बस तो उस केस में क्लाउड बर्स्ट की पॉसिबिलिटी बन जाती है। तो दीज आर द कॉन्सेप्ट्स जो कि क्लाउड से रिलेटेड हैं। इनको क्लाउड को देख के आप रेनफॉल के बारे में काफी हद तक आइडिया लगा सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्लास में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए thank you very much, all the very best, take care. Comment section में बता के जाइएगा कि नेक्स्ट ऐसा क्या कॉन्सेप्ट है जो आपको डिफिकल्ट लगता है, geography में हम डिस्कस करेंगे। All the best.